सुप्रभात बच्चों, क्लास सेवन के इतिहास की कक्षा में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग राष्ट्रकूट वंश सात सौ तिरपन ईस्वी से नौ सौ तिहत्तर ईस्वी तक पढ़ेंगे। जब गुर्जर प्रतिहार उत्तर और पश्चिम भारत पर तथा पाल राजा पूर्वी भारत पर राज कर रहे थे, तब दक्कन दक्षिणी पर राष्ट्रकूटों का शासन था, राष्ट्रकूट वंश का शासन था। वास्तव में प्रारंभ में राष्ट्रकूट कर्नाटक के चालुक्य शासकों के अधीनस्थ थे। सात सौ तिरपन ईस्वी में दंती दुर्ग नामक एक राष्ट्रकूट प्रमुख ने चालुक्यों को सत्ता को चुनौती देते हुए स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर लिया। उसने हिरण्यगर्भ, सोने का गर्भ नामक एक कर्मकांड ब्राह्मणों की मदद से करवाया और एक क्षत्रिय राजा बनकर उभरा। इस प्रकार से दंती वर्मन, जिसे हम दंती दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, ने राष्ट्रकूट वंश की नींव रखी। उसने मान्यखेत या मालखेद को अपनी राजधानी बनाया, जो महाराष्ट्र के वर्तमान सोलापुर में स्थित है। दंती दुर्ग के बाद उसका उत्तराधिकारी कृष्णा प्रथम बना। उसने अपने राज्य का विस्तार कर्नाटक तक किया। इसके बाद राष्ट्रकूट राजा ध्रुव दंती दुर्ग के बाद उसका अधिकार उत्तराधिकारी कृष्णा प्रथम बना। उसने अपने राज का विस्तार कर्नाटक तक किया। इसके बाद राष्ट्रकूट राजा ध्रुव और गोविंदा तीन ने भी इस साम्राज्य का विस्तार किया। अमोघ वर्ष एक ने आठ सौ चौदह ईस्वी से आठ सौ अठहत्तर ईस्वी के मध्य चौंसठ वर्षों तक शासन किया। राष्ट्रकूट शासन कृष्णा तीन ने चोल शासक परांतक वन को नौ सौ चौरान उनचास ईस्वी में पराजित किया। उनकी सेवाएँ दक्षिण में रामेश्वर तक पहुँची। वहाँ उसने एक विजय स्तंभ और एक मंदिर बनवाया। इस प्रकार राष्ट्रकूट शक्तिशाली शासक बनकर उभरे। नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में एक चालुक्य तैलप्पा या तैला से ने राष्ट्रकूटों को उखाड़ फेंका। इस प्रकार से राष्ट्रकूट शासन का पतन हो गया। राष्ट्रकूट शासकों में ने शैव और वैष्णव मत के अतिरिक्त भी कई धर्मों को संरक्षण दिए। तो पहले इसको हम लोग समझ लेते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं राष्ट्रकूट वंश सात सौ तिरपन ईस्वी से नौ सौ तिहत्तर ईस्वी कि जब गुर्जर प्रतिहार वंश उत्तर पश्चिम में में शासन कर रहे थे भारत के तथा पाल वंश राजा पूर्वी भारत पर शासन कर रहे थे और दक्कन दक्षिणी क्षेत्र पर राष्ट्रकूटों का शासन था। तो वास्तव में जो प्रारंभ में राष्ट्रकूट वंश जो था, कर्नाटक के चालुक्य शासकों का के अधीन था, उसके अंदर ये लोग थे और रहते थे। लेकिन सत्रह सौ सात सौ तिरपन ईस्वी में दंती दुर्ग नामक एक राष्ट्रकूट ने जो प्रमुख चालुक्यों की सत्ता को चुनौती देते हुए अपना एक राज्य स्थापित कर लिया, उनको हराकर। उसने हिरण्यगर्भ नाम के एक सोने, हिरण्यगर्भ यानी सोने का गर्भ नामक एक कर्म कांड ब्राह्मण थे, उनकी मदद से आगे बढ़ा और एक क्षत्रिय राजा बनकर ये उभरा। इस प्रकार से दंती वर्मन, जिसे हम दंती दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, ने राष्ट्रकूट वंश की नींव रखी। पहले कोई राष्ट्रकूट वंश था नहीं, लेकिन इसी ने राष्ट्रकूट वंश का राज्य की स्थापना की, उसकी नींव रखी। उसने मान्यखेत यानी मालखेत को अपनी राजधानी बनाया, जो वर्तमान अभी महाराष्ट्र में वो सोलापुर के निकट है। दंती दुर्ग के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? तो कृष्णा प्रथम। उसने भी अपने राज्य का विस्तार किया और कहाँ तक किया? तो कर्नाटक तक उसने अपने राज्य का विस्तार किया। इसके बाद राष्ट्रकूट वंश का राजा ध्रुव और गोविंदा तीन ने भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया। 814 ईस्वी से 878 ईस्वी के मध्य चौंसठ वर्षों तक <clears throat> शासन किया। राष्ट्रकूट शासन कृष्णा तीन ने चोल शासक परांतक वन को नौ सौ उनचास ईस्वी में पराजित किया और उसकी सेवाएँ दक्षिण में रामेश्वर तक पहुँच गई। वहाँ से उसने एक विजय स्तंभ और एक मंदिर का निर्माण करवाया। तो इस तरह से राष्ट्रकूट शक्तिशाली शासक बनकर उभरे और नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में एक चालुक्य सरदार तैलप्पा या तैला ने राष्ट्रकूट को हरा दिया और इस प्रकार राष्ट्रकूट वंश का पतन हो गया। राष्ट्रकूट <clears throat> वंश में बहुत से राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने शैव और वैष्णव मत के अतिरिक्त जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इस्लाम धर्म, इन सबको भी संरक्षण दिया। उनको भी उन लोगों ने सहारा दिया। और ये देखिए चित्र में एलोरा का कैलाश मंदिर है, जो नौवीं शताब्दी में बनवाया गया है कृष्णा प्रथम के द्वारा। कैलाश मंदिर का अद्वितीय भव्य उदाहरण अभी भी हम लोगों के सामने है, जिसको हम लोग देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं नए राजवंशों ने लोगों से स्वीकृति पाने के लिए हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया था। हिरण्यगर्भ का शाब्दिक अर्थ होता है सोने का गर्भ। इस अनुष्ठान को ब्राह्मणों की सहायता से पूरा किया था। यह मान्यता थी कि इस अनुष्ठान की सहायता से याजक जन्मा क्षत्रिय न होते हुए भी पुनः क्षत्रित्व प्राप्त कर लेता है। <clears throat> इसका मतलब ये हुआ कि नए राजवंश अभी हम लोग देखें कि राष्ट्रकूट वंश का शासक भी अपने आप को राजा बनाने के लिए हिरण्यगर्भ की मदद से वो राजा बन गया था। तो इसका मानना ये है कि नए राजवंश को स्वीकृति पाने की कैसे मान्यता मिलती कि आप राजा हैं, राजा हो सकते हैं, तो इसके लिए हिरण्यगर्भ एक यज्ञ अनुष्ठान था जिसको कराया जाता था प्राचीन समय में। इसका अर्थ होता है सोने का गर्भ। ये अनुष्ठान कौन करते थे? तो ब्राह्मणों की सहायता से पूरा किया जाता था। और इस अनुष्ठान के अनुसार जो इसको पूरा करवा लेता था तो वो जन्म से अगर क्षत्रिय नहीं भी है तो उसे क्षत्रित्व मतलब क्षत्रिय होने का अधिकार प्राप्त हो जाता था और वो राजा बन जाते थे। इस तरह की परंपरा थी कि ये अनुष्ठान कराने के बाद कोई राजा अपने आप को एक स्वतंत्र राजा घोषित कर सकता है। उसके बाद है कि बौद्ध और इस्लाम धर्म को ये राष्ट्रकूट वंश संरक्षण देते थे, जैन धर्म मतलब इनको मानने वाले लोग उस समय थे और उसको बढ़ावा भी दिया जाता था। बौद्ध धर्म, इस्लाम धर्म, जैन धर्म और शिव और वैष्णव को मानने वाले भी हिंदू धर्म के लोग, इनको भी बढ़ावा दिया जाता था। साहित्य के क्षेत्र में भी देखा जा रहा है कि ये संस्कृति के प्रेमी थे, प्रकृति के प्रेमी थे। कन्नड़ भाषा को इन लोगों ने संरक्षण दिया और नौवीं शताब्दी में एलोरा में स्थित कैलाश मंदिर, जिसका अभी हम लोग चित्र में देखें, कैलाश मंदिर कला का द्वितीय भव्य उदाहरण है जो राष्ट्रकूट वंश के शासनकाल में ही बनवाया गया था। अब है त्रिपक्षीय संघर्ष।
गुर्जर प्रतिहार पाल और राष्ट्रकूट वंशों के शासन कन्नौज पर नियंत्रण पाने के लिए अक्सर आपस में युद्धतर रहते थे। इस काल में कन्नौज संप्रभुता का प्रतीक था। यह भारत के उत्तरी मैदानी भाग में स्थित इस तरह अवस्थित था कि जो भी शासक व वंश कन्नौज पर अधिकार करता, वह संपूर्ण गंगा के मैदान पर आधिपत्य पा सकता था। चूँकि इस संघर्ष में तीन राजवंश शामिल थे, अतः इतिहासकारों ने इतिहासकारों ने इसे त्रिपक्षीय संघर्ष का नाम दिया है। ये तीनों ही समकालीन राजवंश शक्ति में एक दूसरे के बराबर थे। यही कारण था कि किसी भी एक राजवंश की कन्नौज विजय ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकी, अधिक दिनों तक कायम नहीं रह सकी। ये तीनों ही वंश आपस में लड़ाई में इतनी बुरी तरह उलझ रहे थे कि उन्हें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं हो सका कि वे कितने कमज़ोर हो गए हैं। दसवीं सदी के अंत तक एक एक करके इन तीनों राजवंशों की शक्ति का पतन हो चुका था। इसके द्वारा नियंत्रित क्षेत्र पर नई शक्तियों का उदय हो चुका था। इनमें से अधिकांश शासक राजपूत थे जो इन लोगों के अधिकार क्षेत्र पर शासन कर रहे थे। तो इसको हम लोग अब समझते हैं कि त्रिपक्षीय संघर्ष किस, क्या था और किसके किसके बीच हो रहा था। तो त्रिपक्षीय संघर्ष तो पहला शास, शासक था, वंश था गुर्जर प्रतिहार, दूसरा पाल और तीसरा राष्ट्रकूट वंश। इन तीनों राजवंशों के बीच ये संघर्ष हो रहे थे और ये अक्सर हुआ करता था। आपस में ये लोग उलझते रहते थे, किसके लिए? कन्नौज पर अपना अधिकार स्थापित करने के लिए। गुर्जर प्रतिहार अपने आप को ताकतवर समझकर उस चाहता था कि हमारा शासन हो जाए कन्नौज पर, क्योंकि ये बहुत प्रमुख क्षेत्र था कृषि के दृष्टि से, व्यापार की दृष्टि से, हर तरह से एक समृद्ध क्षेत्र था, इसलिए लोग इस पर अपना अधिकार जमाना चाहते थे। यह भारत के उत्तरी मैदानी भाग के क्षेत्र में स्थित था, इसलिए लोग इस पर शासन करना चाहते थे। वह संपूर्ण गंगा के मैदान पर, अब उस पर जो शासन करता तो वो संपूर्ण गंगा के मैदानी क्षेत्र पर अधिकतर भागों पर उसका कब्जा हो जाता था। इसी कारण लोग इससे संघर्ष कर रहे थे इस पर शासन करने के लिए।
चूँकि इस संघर्ष में तीनों राजवंश शामिल थे, अतः इतिहासकारों ने कन्नौज पर आधिपत्य पाने के लिए हुए संघर्ष को त्रिपक्षीय संघर्ष के नाम से नाम दिया। ये तीनों ही समकालीन उसी समय के राजा थे और शक्ति में भी एक दूसरे के बराबर ही थे। यही कारण है कि किसी भी राजवंश को कन्नौज पर अधिक दिनों तक विजय प्राप्त नहीं हो सका, उस पर अधिक दिन तक शासन नहीं कर सके और तीनों ही आपस में लड़ते हुए इतने कमज़ोर पड़ गए कि उनके आप अपने अधिकार क्षेत्र पर भी दूसरे लोगों का शासन हो गया और दसवीं सदी के अंत तक एक एक कर तीनों राजवंशों का पतन हो गया और इनके द्वारा नियंत्रित क्षेत्र पर अधिकतर राजपूत शासकों का अधिकार हो गया। अब है राजपूत वंश। भारतीय इतिहास में राजपूत अपने साहस, प्रतिष्ठा और वचन निभाने के लिए ही माने जाते हैं। इस काल में शासन करने वाले प्रमुख राजपूत वंश इस प्रकार थे। कन्नौज के गढ़वाल, मालवा के परमार, खजुराहो के चंदोल, चंदेल, अजमेर के चौहान, त्रिपुरी के कालाचूरी, गुजरात के चालुक्य और दिल्ली के तोमर। ये सभी प्रमुख राजव, राजपूत राजवंश हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग फिर पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।